नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का Gayatri jyotish Kendra में। हमेशा ही आप लोगों के लिए ज्योतिष शास्त्र से जुड़ी हुई महत्वपूर्ण जानकारी का एपिसोड हम समय समय पर प्रसारित करते रहते हैं। आज भी हम आप लोगों के लिए एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आए हैं। आज के इस वीडियो में आप लोगों को बुद्धि के कारक, दरिद्रता नाशक, नपुंसकता को दूर करने वाले, अकस्मात सफलता दिलाने के साथ साथ अनेकों प्रकार के लाभ हमें प्रदान करने वाले ग्रह बुध ग्रह को प्रसन्न करने का एक अत्यंत सिद्ध सरल उपाय, शास्त्र सम्मत तुरंत फलदायी उपाय आप लोगों को बताएंगे। कोई भी जातक यदि इस उपाय को आजमाता है तो बुध ग्रह की पीड़ा का शमन व बुध ग्रह का शुभ फल उसे अवश्य ही प्राप्त होता है। ज्योतिष शास्त्र में बताया गया है कि इस प्रक्रिया को किसी भी बुध से प्रारंभ कर सकते हैं। बुधवार के प्रातःकाल सूर्य उदय के आसपास किसी कांसे के बर्तन पे पांच मुट्ठी साबुत उड़द, हरी उड़द जिसे हम हरी मास भी बोलते हैं, उसे पांच मुट्ठी उस पे डाल दीजिए। शुद्ध जल से उसे भिगो दीजिए और उसे अपने पूर्व ईशान मंदिर के आसपास कहीं पर भी रख दीजिए। साय के समय सूर्य अस्त के आसपास आप उस भीगी हुई हरी उड़द, हरी मांस को निकाल कर बाहर हरे रंग के पक्षी, विशेष तौर पर तो तोता या जो भी है, उसको आप खिला दीजिए। यह तो असंभव है हरे रंग का पक्षी, तो सूर्यास्त के समय किसी भी पक्षी के लिए बाहर उसे छोड़ दीजिए। बुधवार से प्रारंभ कर यदि कोई व्यक्ति इस प्रक्रिया को 26 बुधवार तक करता है तो अवश्य ही उसे बुध ग्रह से संबंधित सुख फल प्राप्त होता है वह अशुभ फल का नाश होता है, दोष शमन होता है। यदि किसी भी व्यक्ति को बुध ग्रह से संबंधित पीड़ा हो, शुभ फल प्राप्त नहीं हो पा रहा हो, तो अवश्य ही इस सरल सिद्ध आसान तुरंत फल देने वाले उपाय को अवश्य आजमाएं। जानकारी पसंद आए तो ज़रूर आगे बढ़ाकर चैनल लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। पहली बार देख रहे लोगों से निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें व बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबाएं। तो मिलेंगे ऐसी ही किसी बहुत अच्छी जानकारी के एपिसोड के साथ अगली वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार।